शुरुआत करते हैं। पोल में आप जवाब देंगे। क्वेश्चन नंबर वन पढ़िएगा एक बार। इस तरह के क्वेश्चंस खूब ट्रेंड में हैं, पूछे जाते हैं, पूछे जा सकते हैं, है ना। फर्स्ट क्वेश्चन पढ़िए एक बार। Young children construct knowledge and make meaning through, यानी जो छोटे बच्चे हैं वो ज्ञान की संरचना, children construct knowledge and make meaning through, ज्ञान की संरचना कैसे करते हैं और अर्थ निर्माण कैसे करते हैं। पहला ऑप्शन है एक्टिव एक्सप्लोरेशन, यानी सक्रिय अन्वेषण द्वारा, प्ले यानी खेलकूद के द्वारा, active on materials and experimenting यानी एक्टिविटी करके, मटेरियल्स का यूज करके, एक्सपेरिमेंट करके, प्रयोग करके। फिर आता है फोर्थ ऑप्शन आपका interaction with peers and adults, जो उनके समकक्षी हैं, जो सहपाठी हैं, जो उनकी एज के लोग हैं, जिनके साथ वो खेलते हैं, कूदते हैं, पढ़ते हैं, या जो उनसे बड़े लोग हैं उनके साथ इंटरेक्ट करके। भाई कुछ बातें आप अपने पीयर्स में करते हैं, कुछ सलाह या कुछ चीजें आप अपने अडल्ट से भी बात करके, इंटरेक्ट करके सीखते हैं। बात तो ठीक लग रही है। चारों में बच्चा एक्टिव है, जहां बच्चा एक्टिव है वो भले की बात है। आप लोग 79% लोग आंसर दे भी रहे हैं, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड और फोर्थ। समझते हैं। पूछा है कि बच्चे ज्ञान का निर्माण कैसे करते हैं और मीनिंगफुल लर्निंग कैसे होती है। मीनिंगफुल मतलब अर्थपूर्ण, जो उनके जीवन से जुड़ा हुआ हो। तो चारों ही ऑप्शन जीवन से जुड़े हुए हैं। एक तो वो एक्टिविटी करके सक्रिय अन्वेषण, भाई बच्चे के हाथ में पेन भी आएगा तो उसको खोल के, तोड़ के, फोड़ के पूरा वो उसके अंदर की रिसर्च आर एन डी कर लेता है। अगर हम बात करते हैं प्ले, खेलने में भी वो सीखते हैं, एक्टिव एक्सपेरिमेंट करेंगे किसी भी मटेरियल पे और इंटरेक्ट करेंगे पीयर्स के साथ। सभी में बच्चा एक्टिव है, दैट मींस मीनिंगफुल लर्निंग हो रही है, लाइफ से जुड़ जाएंगी चीजें जैसे ही बच्चा एक्टिवली सीखेगा। ठीक है, तो अर्थपूर्ण अधिगम की हम बात करेंगे, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड और फोर्थ। ठीक है, बात क्लियर है इतनी बात। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन है आपका सेकंड, पढ़िएगा, समय लीजिएगा पढ़ने के लिए क्योंकि थोड़े से लेंदी हैं। अगर आप पढ़ने की प्रैक्टिस रोज करेंगे, क्योंकि ज्यादातर एग्जाम सभी ऑनलाइन की तरफ जा रहे हैं, तो जरूरी है कि आप देख करके पढ़ पाए स्क्रीन पे, है ना। जितनी स्पीड, स्पीड उतनी ही अच्छी होगी जितना आप प्रैक्टिस करेंगे डेली डेली। इतनी बात क्लियर है कि नहीं? बहुत ही बढ़िया, बहुत बहुत सही है। नहीं, अगर एक बैच में एनरोल हो तो पहले उसको कंप्लीट कर लो। और बताओ कि एनवीएस बैच भी लेते हो क्या? अभी तो नहीं, एनवीएस आएगा तो बिल्कुल देखिएगा एक बार। क्वेश्चन नंबर सेकंड कहता है to help children memorise the phone numbers, यानी आप बच्चों को मदद कर रहे हैं क्या मेमोराइज करने के लिए, क्या याद करने के लिए, फोन नंबर्स को याद करने के लिए, है ना। Our teacher suggested students to divide ten digits of phone number. Teacher ने सजेस्ट किया कि भाई फोन नंबर क्या होता है, दस डिजिट का होगा, है ना, टेन डिजिट्स का फोन नंबर है मान लीजिए। ठीक, टीचर ने कहा कि तीन और चार के टुकड़ों में विभाजित कर लो, जैसे ये नाइन फाइव नाइन नाइन चार डिजिट हो गई, ठीक है।
वन सिक्स वन जीरो टू फाइव या one six one zero two five, मतलब चंकिंग कहते हैं इसको। याद करने के लिए आसान तरीका क्या है, चंकिंग कहलाता है कि आपने टुकड़ों में विभाजित कर लिया किसी चीज को, तो चंकिंग से क्या हो जाता है, इजीली आप यूनिट्स में, स्मॉलर यूनिट्स में याद रख पाते हो। ये स्ट्रेटेजी होती है याद करने की, मेमोराइजेशन की। तो एनकोडिंग तो कुछ और बना करके जब दिमाग में आप फीड कर रहे हो, एसिमुलेट होता है एज इट इज आपने ऐड कर लिया, अडेप्टेशन है कुछ चेंज किया। यहाँ पे सिंपल चंकिंग मैकेनिज्म होता है, ये खंडीकरण कहेंगे। ए ऑप्शन 73% लोग आंसर दे भी रहे हैं। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर थ्री देखिएगा एक बार। क्वेश्चन नंबर थ्री है आपके सामने, which of the following form of learning should be emphasised most in schools, यानी लर्निंग की किस फॉर्म पर सबसे ज्यादा जोर दिया जाना चाहिए स्कूल्स में, बताइएगा एक बार। निम्न में से अधिगम की कौन सी दशा पर, किस फॉर्म ऑफ लर्निंग पर सबसे ज्यादा जोर दें, किस तरह से सिखाएं, सबसे महत्वपूर्ण क्या होगा, ये पूछ रहे हैं। देखिए एक बार जवाब दीजिएगा। पहला ऑप्शन है acquiring different skills and knowledge through interaction with surroundings, यानी कि आप एक्वायर करें डिफरेंट डिफरेंट स्किल्स और नॉलेज को, ज्ञान का और कौशलों का सृजन करें अपनी सराउंडिंग्स से इंटरेक्ट करके। बात तो समझ में आती है। रोट मेमोराइजिंग द कंटेंट, रटना तो कहीं भी कोई भी तरीका नहीं है जिसपे जोर दिया जाना चाहिए। एम्फेसिस, एम्फेसिस का मतलब क्या है, बल देना चाहिए किस तरह से सीखने पे, जिसमें बच्चा एक्टिव हो उस तरह से सीखने पे, चाइल्ड सेंटर्ड माहौल होना चाहिए। पैसिव नहीं रखना बच्चे को कभी भी, पैसिव इमिटेशन यानी वो निष्क्रिय होकर के बस इमिटेट करे। डी ऑप्शन है conditioning of behaviours through stimulus response association. देखो ये बिहेवियरिस्टिक पॉइंट ऑफ व्यू है कि उद्दीपन अनुक्रिया है ना, बैल बजाई कुत्ते के मुंह से लार आई, बैल बजाई कुत्ते के मुंह से लार आई, ये क्या है, ये कंडीशनिंग है कि एक स्टिमुलस है और सामने से रिस्पॉन्स आना चाहिए, तो हम कंडीशनिंग करके आदत डलवा रहे हैं। इसमें मीनिंगफुल लर्निंग नहीं होती, ये जस्ट कंडीशनिंग हो जाती है, हैबिट हो जाती है और आप बिना दिमाग का यूज करे ऑटोमेटिकली सेम चीज करते रहते हैं, है ना। तो ए ऑप्शन एकमात्र सही उत्तर है जो एक्टिव फॉर्म ऑफ लर्निंग कहेंगे जिसको, जहां बच्चा एक्टिव है कि बच्चा डिफरेंट डिफरेंट स्किल्स और, अ, नॉलेज को बिल्ड करे दूसरों के साथ इंटरेक्ट करके अपनी सराउंडिंग में, चाहे वो पेड़ पौधे हों, इंसान हो, चीजें हों, है ना। तो उससे क्या होगा, वो एक्टिवली कंस्ट्रक्ट करेगा नॉलेज को, क्या होगा, सक्रिय होगा। जहां बच्चा लर्निंग बाय डूइंग करेगा, दैट मीन्स उससे बेहतर लर्निंग कोई और नहीं है जहां वो सक्रिय होकर सीखेगा। तो A option is the only right answer over here. आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर है फोर, पढ़िएगा एक बार। क्वेश्चन नंबर फोर देखिएगा, which of the following set exemplify a social constructivist approach to facilitate reading among students, यानी सामाजिक रचनावादी परिप्रेक्ष्य के अनुसार अगर आप बच्चों में रीडिंग को बढ़ावा देने की बात कर रहे हैं, यानी बच्चे पढ़ना सीखें सामाजिक संरचनावादी अप्रोच के अनुसार। सामाजिक संरचनावादी कौन है, वाइगोत्स्की हैं, दैट मीन्स ग्रुप्स में सीखें, है ना। पढ़िएगा, थोड़ा सा बड़ा क्वेश्चन है, समझने में समस्या हो सकती है या थोड़ा लेंदी लग सकता है, कंफ्यूजिंग लग सकता है, बट इजी है। अगर आपका कॉन्सेप्ट क्लियर है तो आप कर देंगे इसको।
अभी तो नहीं आया भाई कोई नोटिफिकेशन, देखो एक बार। पहला ऑप्शन है Salma uses flash cards to help students learn new words and rewards them with candy for correct responses. Salma एक टीचर हैं, फ्लैश कार्ड्स का यूज करती हैं, छोटे-छोटे जो कार्ड्स होते हैं, है ना, जिसपे एक तरफ एप्पल लिखा है तो दूसरी तरफ एप्पल बना है। फ्लैश कार्ड्स आपने अपनी टीचिंग ट्रेनिंग में यूज किए होंगे जिन लोगों ने प्रॉपर की है। To help students learn new words and rewards them with candy for every correct response. अगर बच्चे को फ्लैश कार्ड यूज करने को कहा है और जब भी वो करेक्ट रिस्पॉन्स करेगा उसको कैंडी मिलेगी रिवॉर्ड में, दैट मींस एक्सटर्नल फैक्टर्स के लिए ही फिर वो हमेशा काम करेगा। तो ये बहुत अच्छा तरीका नहीं कहेंगे, फिर भी देख लेते हैं। Pramati has, uh, Paramiti has her students choose from a variety of books to read. Those students who read a particular book are made to discuss the book on a regular basis. यानी परामिति जो है विविध प्रकार की पुस्तकें देती हैं बच्चों को पढ़ने के लिए, और जो विद्यार्थी एक विशिष्ट पुस्तक पढ़ते हैं उन्हें नियमित रूप से पुस्तक पर परिचर्चा के लिए कहती हैं कि भाई डिस्कस करो, एक हर दिन आपको किताबें मिल रही हैं और जो किताब अच्छी लग रही है उस पर डिस्कशन होना चाहिए। दैट मीन्स बच्चा एक्टिवली नॉलेज को कंस्ट्रक्ट करेगा। हमारा पर्पस क्या है, बच्चे को एक्टिव करके, सॉरी, लर्निंग बाय डूइंग कराना। फिर आता है third option, Arundhati emphasize the importance of using contextual material to help determine the meaning of new words. यानी अरुंधति क्या करती हैं, वो फोकस करती हैं कि बच्चों को कॉन्टेक्चुअल मटेरियल यानी संदर्भ से संबंधित, है ना, संदर्भ से संबंधित, अगर हम उनको फार्मिंग के बारे में बता रहे हैं तो कुछ ऐसे एग्जाम्पल्स दे सकें या वहाँ लेके जा सकें जहाँ पे बच्चा कनेक्ट कर सके उस कॉन्टेक्स्ट में। बात तो सही है। फिर आता है fourth option, Rekha has her students write each word they miss on a spelling test 5 times to help them remember the word. मतलब रेखा जो है अगर कोई बच्चा गलत लिख देता है तो उसको 5 बार रिपीट कराती है, तो ये तो रट्टाफिकेशन हो जाएगा, ठीक है। तो बेहतर, क्योंकि हमारे पास दो ही ऑप्शन चुनने का साधन है, नेगेटिव अगर देखा जाए तो बहुत ज्यादा नेगेटिव कोई भी ऑप्शन नहीं है, बट बेस्ट कौन है, हम सिंपली, सिंपली दो ऑप्शंस को यहाँ पे निकाल सकते हैं, एक है सेकंड, दूसरा है थर्ड। तो सेकंड एंड थर्ड बेस्ट है यहाँ, C option is the right answer, जो कि आप लोग 56% लोग ही आंसर दे पा रहे हैं। देखो इसको, इसमें कॉम्प्लिकेट होकर फंसना नहीं है, अगर आप सबसे बेस्ट ऑप्शन चूज करेंगे तो आपको मिल जाएँगे कि यही दो बेस्ट हैं। क्वेश्चन नंबर 5 देखिएगा एक बार, पढ़िए क्वेश्चन, पढ़िएगा एक बार, देखिए। As a teacher how can you facilitate problem solving abilities in your students, यानी एक शिक्षक या शिक्षिका के रूप में आप समस्या समाधान की जो क्षमताएँ हैं बच्चों की उनको कैसे बेहतर विकसित कर सकते हैं। समस्या समाधान बच्चों में आना चाहिए, लाइफ है, प्रॉब्लम्स आएँगी, हमेशा आएँगी, पढ़ाई से लेके लाइफ तक हर जगह पे। बच्चे को प्रॉब्लम सॉल्विंग का एटीट्यूड उसके अंदर आए, वो एबिलिटी उसके अंदर डेवलप हो, इसके लिए टीचर क्या करे।
पहला ऑप्शन है generating fear amongst your students, डर बिठा दो कि प्रॉब्लम है तो रोना पीटना मचा दो, परेशान हो जाओ, डर जाओ बिल्कुल, तो ऐसे तो फिर दिक्कत हो जाएगी, ठीक है। डर नहीं बिठाना है ना, कि अपने विद्यार्थियों में डर की भावना पैदा कर दो, हाय रे एग्जाम्स आ रहे हैं, डर गए। फिर है B option, encouraging a fixed way of solving a problem. अगर फिक्स्ड वे होगा प्रॉब्लम को सॉल्व करने का, सिर्फ एक ही तरीका, अटल तरीका होगा, तो सिर्फ एक फिक्स्ड वे से दुनिया की सारी समस्याओं का हल नहीं निकल सकता। We have to be flexible for solution of a problem, ठीक है। एनकरेजिंग यूज ऑफ एनालिसिस, तो अगर आप किसी भी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन फाइंड आउट कर रहे हैं तो फ्लेक्सिबिलिटी होनी चाहिए, फिक्स्ड नहीं होना, यहाँ पे डायनामिक होना जरूरी है। एनकरेजिंग यूज ऑफ एनालिसिस, हाँ आप समस्या को टुकड़ों में बांट करके देख पाए कि इसमें ये प्रॉब्लम है, ये प्रॉब्लम है, ये प्रॉब्लम है, उस हिसाब से फिर आप सॉल्यूशन निकालें। समझ में आती है बात। Emphasising on use of passive memorisation, बच्चों को पैसिव हमें रखना ही नहीं है दुनिया के किसी कोने में, तो 69% आंसर्स आपके सही हैं। एनकरेजिंग यूज ऑफ एनालिसिस, समरूपों के इस्तेमाल को बढ़ावा देना। एनालिसिस क्या होता है बेसिकली, एनालिसिस इज कि आप क्या कर रहे हैं, पार्ट्स में खोल के देखना है प्रॉब्लम को, अच्छा फेल हुए तो क्यों हुए, किस सब्जेक्ट में कितने नंबर आए, अच्छा कौन से टॉपिक में मैं, मैं कमजोर हूं, ये एनालिसिस है, है ना। कोई प्रॉब्लम आई तो आपकी क्या गलती थी, क्या हो सकता था, क्या सिचुएशन है ओवरऑल, आप हिस्सों में विभाजित करके देख रहे हैं चीजों को या किसी भी एक प्रॉब्लम को, ये एनालिसिस है, टुकड़ों में तोड़ के देखना। आगे बढ़ेंगे, C option is the right answer, यहीं पे बच्चा एक्टिव है और ये सही तरीका भी है प्रॉब्लम सॉल्व करने का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा एक बार, क्वेश्चन नंबर 6 देखिए, which of the following will result in facilitation of meaningful learning, यानी अर्थपूर्ण अधिगम किस ऑप्शन के द्वारा होगा। अर्थपूर्ण मतलब जिसमें बच्चा एक्टिव हो, जो उसकी लाइफ से रिलेट कर सके, वो है अर्थपूर्ण अधिगम। पहला ऑप्शन क्या है हमारे सामने, पहला ऑप्शन है promoting decontextualised learning in the classroom, यानी कक्षा में संदर्भ रहित। देखो डीकॉन्टेक्सुअलाइज्ड अधिगम नहीं हो सकता, हमेशा याद रखिएगा डीकॉन्टेक्सुअलाइज्ड नहीं, कॉन्टेक्सुअलाइज्ड होगा, है ना। Encouraging multiple ways of working at a problem, ये सबसे बेस्ट तरीका होता है कि किसी भी समस्या पे सॉल्यूशन के लिए आप मल्टीपल वेज अपनाएं, फ्लेक्सिबिलिटी रखें। फिर आता है थर्ड ऑप्शन जो है एनकरेजिंग रोट लर्निंग, रटने पे फोकस नहीं कराना। रोट लर्निंग हुआ, डी कॉन्टेक्चुअलाइजेशन हुआ, पैसिव लर्निंग हुआ, इन सबसे हम बचते हैं, भागते हैं, ठीक है। फिर आता है D option, copying answers written by the teacher on the black board. Copy करने से कौन सी समझ बढ़िया होगी इनकी, है ना, कि बस लिख लें हम फटाफट। लिखने से क्या होगा, जब तक जीवन से नहीं जुड़ी चीज, जब तक रियल लाइफ एग्जाम्पल से नहीं जुड़ी। तो B option is the right answer कि एक समस्या पर विविध तरीकों से विचार करने के लिए प्रोत्साहित अगर आप बच्चे को करेंगे तो जो अधिगम है वो सार्थक होगा, वो मीनिंगफुल होगा, वो काम आएगा बच्चे के, ठीक। तो B option is the only right answer over here. आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर 7 पर, देखिएगा एक बार। क्वेश्चन नंबर 7 है, students are likely to experience the emotion of dash when they attribute internal factors to explain their success at a task. यानी अगर विद्यार्थी अपने कार्य की सफलता को आंतरिक कारणों पर आरोपित करते हैं तो उनमें डैश की भावना उत्पन्न होगी।
मतलब अगर आप सक्सेसफुल हुए हैं किसी एक काम में तो इंटरनल फैक्टर पे आपने जोर दिया है, चाहे वो अपने मोटिवेशन हो, चाहे वो आपका परसिस्टेंस यानी लगा, लगातार मेहनत करते रहना हो, है ना, समस्याओं से ना डरना हो। तो अगर बच्चे ये इमोशन फील कर रहे हैं, क्या इमोशन होगा जब वो इंटरनल फैक्टर्स पे फोकस कर रहे हैं किसी एक टास्क में सक्सेस के लिए, कि या-, यानी अगर एग्जाम में सक्सेसफुल होना है तो आपकी मेहनत अच्छी होनी चाहिए, बजाय कि ये कि इतने लोग हैं, ये है, वो है, फलाना है। तो क्या होगा, प्राइड की भावना आएगी, गर्व महसूस करेगा बच्चा। क्या होगा, गर्व महसूस करेगा, क्योंकि इंटरनल फैक्टर्स, किसी और पे दोषारोपण नहीं किया कि इसकी गलती है, उसकी गलती है, इसकी वजह से नहीं हुआ, इसकी वजह से सक्सेसफुल नहीं हुए, ये होता तो ये हो जाता, पापा के पास बहुत सारे पैसे होते तो बिजनेस करा देते, फलाना हो जाता, है ना, नौकरी इसलिए नहीं लगी क्योंकि ये हो गया। वो इंटरनल फैक्टर्स खुद पे आरोपित करेगा कोई भी चीज को, चाहे वो सक्सेस है चाहे फेलियर, तो प्राइड वाली फीलिंग आएगी, एक गर्व की भावना आपके अंदर रहेगी। शेम, एंगर, एंग्जाइटी नेगेटिव नहीं होगा क्योंकि इंटरनल फैक्टर्स पे आपने डाली हैं चीजें, एक्सटर्नल पे डालेंगे तब नेगेटिव इमोशंस आएंगे। क्वेश्चन नंबर 8 देखिएगा एक बार। क्वेश्चन नंबर 8 देखिए, at primary level of education use of multi sensory approach should be encouraged because, यानी प्राइमरी लेवल ऑफ एजुकेशन यानी जब प्राथमिक स्तर पे बच्चा है तो multi sensory approach, multi sensory approach क्या है, जहां पे मल्टीपल सेंसेस, हमारा जो 5 सेंसेस हैं वो सब इन्वॉल्व हों, बच्चे को देखने का भी मौका मिले, करने का भी मौका मिले, सुनने का भी मौका मिले, है ना, टच, टेस्ट, फील, ये सारी चीजें आ जाएं। तो इस वे को, मल्टी सेंसरी अप्रोच को, जहां पे मल्टीपल सेंसेस बच्चे के यूज हो, फोकस क्यों करना चाहिए टीचर को, एनकरेज क्यों करना चाहिए ऐसी अप्रोच को जिसमें मल्टीपल सेंसेस बच्चे के इन्वॉल्व हैं। ऐसा नहीं है कि सिर्फ बैठ के सुन रहे हैं तो सुन रहे हैं, देख भी रहे हैं, कोई एक्टिविटी भी कर रहे हैं, हर तरह से आपने बच्चे को इन्वॉल्व कर दिया। It makes learning more effective, यानी यह अधिगम को प्रभावशाली बनाती है। बिल्कुल जितने ज्यादा सेंसेस इन्वॉल्व होंगे उतनी बेहतर लर्निंग होगी, ये याद रखिएगा, है ना। फिर भी बाकी के ऑप्शन चेक कर लेते हैं। It gives opportunities to exclude certain children from education, यानी कुछ बच्चों को हटाने का, निकालने का मौका दे देती है ये चीज। मल्टी सेंसरी अप्रोच, बच्चों को एक्सक्लूड नहीं करना, सेग्रीगेट नहीं करना, इंक्लूड करना है। एक्सक्लूड करने वाला ऑप्शन कभी भी अच्छा नहीं हो सकता, बच्चों को आपको हटाना नहीं है, सभी तरह के बच्चों को इंक्लूड करना है, एक्सक्लूड नहीं करना। C option, it saves lot of instruction time of teacher. देखो टीचर का टाइम बचाने के लिए, टीचर पे बर्डन कम करने के लिए, है ना, टाइम पास के लिए, ये सारे काम पेडागॉजी में अच्छे नहीं माने जाते, इनको पॉजिटिव नहीं माना जाता कि टीचर का टाइम बच जाएगा तो मतलब कहाँ दौड़ लगा के जाना है टीचर को, समय है एक प्रॉपर गिवन टाइम है, सिलेबस खत्म करने के चक्कर में कुछ करना हो, ये सारी नेगेटिव बातें होती हैं, ठीक है। It yields to docility among children, तो ये भी गलत हो गया कि आज्ञा परायणता, बस उनको मान लेना है चीजों को, ऐसा भी गलत है। यहाँ पे सिंपल बात है, it makes learning more effective, अधिगम ज्यादा प्रभावशाली बनेगा यदि बच्चों के ज्यादा से ज्यादा सेंसेस इन्वॉल्व होंगे तो वो भूलेंगे नहीं, चीजों को हमेशा अच्छे से समझ के रखेंगे, आगे बढ़ेंगे या लाइफ में यूज भी कर पाएंगे दूसरी सिचुएशंस में। क्वेश्चन नंबर 9 देखिएगा, बड़ा क्वेश्चन है, लेंदी है, पढ़िएगा एक बार इसको कुछ सेकंड्स का समय लेकर के, फिर हम आगे बढ़ेंगे।
डेली 9:30 होती है, आज आपकी 9:45 थी क्लास। 72% लोग ए ऑप्शन दे रहे हैं आंसर। देखिएगा, अगर हम बात करते हैं नाइन्थ क्वेश्चन की, तो कहता है children often form alternative conceptions. एक क्वेश्चन इस पे एटलीस्ट सीटेट में या और भी जगह आजकल आने लगा है, ऑल्टरनेटिव कॉन्सेप्शंस या मिसकॉन्सेप्शंस या फिर नाइव कॉन्सेप्ट्स कह देते हैं इनको, कि बच्चों के ना कई सारे नाइव कॉन्सेप्ट्स विकसित हो जाते हैं। जैसे अभी कल परसों एक क्वेश्चन आया था कि एक बच्चे ने गंदा पानी देख करके कहा कि पानी का जो रंग है वो कलरलेस नहीं होता, पानी, पानी रंगहीन नहीं होता, पानी में रंग होता है, क्योंकि उसने कहीं कलरफुल पानी देख लिया था, या होली में मान लो होली का होली वाला पानी देख लिया, गंदा पानी देख लिया। तो ये क्या है, एक नाइव कॉन्सेप्शन है, उसको प्रॉपर कॉन्सेप्ट नहीं पता, मिसकंसेप्शन हो गया किसी वजह से। तो इन ऑल्टरनेटिव कॉन्सेप्ट्स को बच्चे कई बार क्रिएट कर लेते हैं या हो जाते हैं, वो बात ठीक है। Which of the following statement is not correct in this context? कौन सा एक स्टेटमेंट जो है वो सही नहीं है इस संदर्भ में, बताइएगा एक बार। तो फर्स्ट ऑप्शन है alternative conceptions and misconceptions formed by student should be highly discouraged. भाई बच्चा जो भी लेके आता है ना उसको डिस्करेज नहीं किया जाता, उसको एनकरेज किया जाता है। मतलब ये उसका ऑल्टरनेटिव कॉन्सेप्शन है, इनको रॉन्ग कॉन्सेप्शन कहने की बजाय ऑल्टरनेटिव कहते हैं। क्यों कहते हैं? क्योंकि बच्चा दूसरे ढंग से सोच रहा है, ठीक है। तो इसको डिस्करेज नहीं किया जाता, एनकरेज किया जाता है, बस ठीक करा देंगे आप बच्चे को सही तर्क दे करके, लेकिन ये नहीं है कि डिस्करेज कर देंगे कि बोले ही ना, वो अपने विचार कहे ही ना। फिर है B option, formation of alternative conceptions and misconception, misconceptions is very natural. हाँ बिल्कुल नेचुरल सी बात है भाई, बच्चे चार चीज देखेंगे, उनके दिमाग में चार तरह के आइडियाज आएँगे, क्यूरियोसिटी होती है उनमें, वो मल्टीपल वेज में सोच सकते हैं, तो इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है, है ना। फिर आती है बात C option, a teacher should definitely attend to these alternative conceptions and misconceptions as they are significant in process of teaching learning. हाँ टीचर को ध्यान देना चाहिए इन चीजों पे, क्यों? क्योंकि ये सिग्निफिकेंट होते हैं, पता लगेगा आपको कि बच्चे सोचते कैसे हैं और आपको ठीक कैसे कराना है। फिर है बात डी ऑप्शन में, alternative conceptions and misconceptions are not always baseless, rather these represent children's intuitive ideas about world around them. बात सही है कि ये जो भ्रांतियाँ हैं, ये जो ऑल्टरनेटिव कॉन्सेप्शंस हैं, ये कई बार बेसलेस नहीं होते, बच्चे कैसे सोचते हैं उनकी दुनिया में इंट्यूटिव आइडियाज, उनको सहजता से कैसे आइडियाज आते हैं ये भी बताते हैं। बात बिल्कुल ठीक है, ए ऑप्शन ही गलत है, बाकी तीनों बातें इस बारे में सही है, हमसे पूछा गलत था इसलिए गलत ही सही है, जो कि ए ऑप्शन है। क्वेश्चन नंबर 10 देखिएगा, dash view of learning explains that tangible incentives and rewards motivate students for learning. यानी निम्न में से अधिगम का कौन सा परिप्रेक्ष्य यह कहता है कि ठोस कह लीजिए या मूर्त प्रलोभनों को यानी टेंजिबल रिवॉर्ड्स के फर्स्ट आए तो पापा ने कहा फोन दिलाएंगे, क्या है? टेंजिबल रिवॉर्ड है, है ना। मतलब टेंजिबल इंसेंटिव्स या रिवॉर्ड्स मोटिवेट करते हैं बच्चों को। ये कौन सा व्यू ऑफ लर्निंग मानेगा, कौन सा स्कूल ऑफ साइकोलॉजी इस चीज को मानेगा? आपको पता है स्टिमुलस, रिस्पॉन्स, रिवॉर्ड, पनिशमेंट, कौन कहता है ये सब बातें? सिर्फ 49% लोग ही कह रहे हैं। ह्यूमनिस्टिक तो इस तरह की बात करते ही नहीं है। कॉग्निटिविस्ट दिमाग पे जोर डालने की बात करते हैं, सोशियो कल्चरलिस्ट इंटरेक्शन की बात करते हैं। एक ही समुदाय है जो इस तरह की बात करेगा, वो है बिहेवियरल स्कूल ऑफ साइकोलॉजी, व्यवहारवाद जिसको हम कहते हैं, जिससे स्किनर, थॉर्नडाइक, पावलोव, हल, टॉलमैन और भी 70 तरह के लोग हैं जो जुड़े हुए हैं। तो बिहेवियरल जो एस्पेक्ट है वो कहता है कि एक स्टिमुलस है, एक रिस्पॉन्स है, पनिशमेंट और रिवॉर्ड की बात करता है, रीइंफोर्समेंट की बात करता है कि बाहरी चीजों से बच्चा मोटिवेट होगा। ऐसा कौन कह रहा है? बिहेवियरल एस्पेक्ट, स्किनर से लेकर के और थॉर्नडाइक तक। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर है 11, यही लोग कंडीशनिंग की भी बात करते हैं। आंसर कीजिएगा, पढ़िएगा। एक बच्ची है मूर्ति, कक्षा 4 में पढ़ती है, is able to read only at the level of a grade 1, यानी सिर्फ क्लास फोर्थ में है, बट जितना एक क्लास 1 का बच्चा पढ़ पाता है, ग्रेड 1 का बच्चा पढ़ पाएगा, उतना ही पढ़ पाती है वो फोर्थ क्लास में होकर के भी, या फिर पढ़ पाता है क्योंकि ही है। तो he also has difficulty matching sounds, sound match करने में दिक्कत होती है, है ना। सौ या क्या हो सकता है, शो, है ना, साउंड मैच करने में भी दिक्कत होती है, स्पेलिंग वर्ड्स में भी दिक्कत होती है, लेटर्स को पढ़ने में भी दिक्कत होती है। दैट मीन्स कुल मिला के पढ़ने में समस्या है बच्चे को। पढ़ने की समस्या को डिसलेक्सिया कहते हैं, सिंपल बात, नो बकवास, ठीक है। रीडिंग डिसऑर्डर क्या है हमारा? डिसलेक्सिया है। तारे जमीन पर में ईशान अवस्थी को था, याद आ रहा होगा आपको, है ना। अगर हम बात करते हैं डिस्प्रेक्सिया होता है, मान लो चलने फिरने में, बच्चों को बटन लगाने में, मोटर एक्टिविटीज में अगर दिक्कत है। डिस्कैलकुलिया कैलकुलेशन में प्रॉब्लम है, है ना। डिस्ग्राफिया है, लिखने में समस्या है, बट यहाँ पढ़ने की बात है तो dyslexia is the right answer. Boman Irani से लेकर के बहुत सारे लोगों को डिसलेक्सिया कॉमन है, अगर हम एक प्रॉब्लम की बात करें तो। क्वेश्चन नंबर 12 देखिए, a teacher can identify creative children in her class by. Creative का मतलब दिशाओं में सोचना, डाइवर्जेंट तो सोच जाया करो जैसे ही क्रिएटिव दिखे, ओपननेस, ओपन एंडेड, है ना, brainstorming, multiple ways of thought, novelty, originality, ये सारे वर्ड हमारे दिमाग में क्रिएटिविटी से जुड़े हुए रहने चाहिए। तो कैसे हम एक क्रिएटिव बच्चे को पहचानेंगे क्लासरूम में? एज अ टीचर आपको क्रिएटिव को भी पहचानना है, आपको स्लो को भी पहचानना है, जरूरत है आपको वैसे ही आप उसको पढ़ाएंगे। Their ability to think convergently, convergently creative बच्चा कभी नहीं सोचेगा, डाइवर्जेंटली सोचेगा। देयर पॉपुलैरिटी, अब पॉपुलर तो कोई भी हो सकता है, एक बच्चे को गाना गाना आता है तो वो भी पॉपुलर हो सकता है, तो क्रिएटिविटी से तो इसका कोई ताल्लुक खास नहीं है। कई बार क्रिएटिव बच्चा पॉपुलर हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता, इट डिपेंड्स, है ना। Their innovative style of thinking, हाँ ये बात पक्की है कि क्रिएटिविटी के चार क्या है एलिमेंट्स हैं, F F O E, है ना, F F O E, fluency, flexibility, originality and elaboration. That means innovative, कुछ नया, कुछ नोवल सोचने वाला व्यक्ति, ओरिजिनल सोचने वाला व्यक्ति क्या है, क्रिएटिव होगा, है ना। Their innovative style of thinking, उनकी मौलिक सोच के आधार पर हम, उन्होंने कुछ नया सोचा होगा। कोई बच्चा है जो कोई प्रॉब्लम आप पूछते हैं वो एकदम नए से अलग से तर्क देगा या अलग से आइडियाज देगा, दैट मीन्स वो इनोवेटिव है, वो क्रिएटिव है, वो लीक से हट के सोचता है, लेटरल थिंकिंग है उसके अंदर, ठीक है जी। अगर हम बात करें डी ऑप्शन की तो there selection of simple and recall based task, ऐसा नहीं है कि वो सिंपल और बस याद रखने वाले टास्क को ही चूज करेंगे, तो C option is the right answer कि वो कैसे सोचेंगे, कुछ हटके सोचेंगे, इनोवेटिव सोचेंगे, तो C option is the right answer. आप लोग 57% लोग ये आंसर सही दे पा रहे हैं, पढ़ाई वढ़ाई नहीं कर रहे हो हैं। देखो एक बार क्वेश्चन नंबर 13 देखो, what are the following behaviours primary characteristics of impulsivity, low attention span, fidgeting, inability to sit for long. यानी निम्नलिखित व्यवहार किसके लक्षण हैं, जैसे आवेगशीलता, तुरंत इंपल्सिव हो जाना, है ना, गुस्से में आ जाना, कम समय तक ध्यान केंद्रित कर पाना, एक ही जगह पे जो है ध्यान केंद्रित करने में दिक्कत होती है, है ना, व्यग्रता, बहुत देर तक बैठने की अक्षमता, यानी टिक के बैठ ही नहीं पाता बच्चा, है ना, उसको आप 5 मिनट बिठाओ वो कुछ ना कुछ करना शुरू कर देगा। तो ये क्या है, ऑटिज्म है। देखो ऑटिस्टिक बच्चे का तो बेसिकली सोशली दिक्कत होती है, रिपीटेटिव होते हैं, ये स्टीरियोटिपिकल बिहेवियर होता है, बार बार सेम चीज रिपीट करते हैं, है ना, और इनकी सराउंडिंग में कुछ चेंजेस आ जाए तो ये परेशान हो जाते हैं। गिफ्टेडनेस तो आपको पता ही है कि भाई जिसका आईक्यू ज्यादा है, जो क्यूरियस ज्यादा है, जो जल्दी से चीजों को समझ लेता है। Attention deficit hyper activity disorder is the right answer, ADHD. बच्चे की अटेंशन में डेफिसिट है, अटेंशन टिक करके वो नहीं रख पाता, टिका करके नहीं रख पाता एक जगह पर, और हाइपर एक्टिविटी है, टिक के बैठ भी नहीं पाता, ना तो अटेंशन एक जगह टिकती है ना खुद, ठीक है। तो ये हुआ सी ऑप्शन। क्रिएटिविटी का इस बात से कोई ताल्लुक नहीं है, ये अपने आप में ये समस्या है। C option is the right answer. Question number 14 देखिए, ये डेवलपमेंटल डिसऑर्डर्स हैं जो आपको जन्म के कुछ सालों तक ही पता लग जाते हैं, 10-12 साल तक। Which of the following strategies does not promote inclusion? Inclusion क्या है? समावेशन, एजुकेशन फॉर ऑल, सबको इंक्लूड करना इंक्लूजन है, समावेशी शिक्षा यही कहती है। 5 नंबर का टॉपिक है। डज नॉट प्रमोट, कौन सी एक स्ट्रेटजी इंक्लूजन को, समावेशन को प्रमोट नहीं करती? इंक्लूजन क्या है? हर तरह के बच्चे को आप सेम स्कूल में पढ़ाइए, चाहे किसी को देखने में समस्या है तो ऐसा नहीं कि उसके लिए ब्लाइंड स्कूल भेजेंगे उसको, नॉर्मल रेगुलर स्कूल में पढ़ाइए, बस आपने मेथड में चेंजेस कर लीजिए, अपनी प्रणाली में चेंजेस कर लीजिए, क्योंकि सिस्टम बच्चे के लिए है, बच्चा सिस्टम के लिए नहीं है, ऐसा मानती है इंक्लूसिव एजुकेशन। इसके अलावा अगर हम बात करें, कोई बच्चा जो तेज सीखता है, धीरे सीखता है, किसी को देखने में समस्या है, किसी को सुनने में समस्या है, किसी को चलने में समस्या है, ये सारी तरह की समस्याओं या फिर गिफ्टेड बच्चा भी अगर है तो एक ही क्लासरूम में सिखाएँगे या एक ही स्कूल के नीचे, एक ही छत के नीचे, under the same roof inclusive education में, ठीक। तो 53% लोग कह रहे हैं एबिलिटी ग्रुपिंग, यानी कौन सी एक बात इंक्लूजन को प्रमोट नहीं करती। इंक्लूजन को प्रमोट क्या नहीं करेगा? जो सेग्रीगेट करेगा बच्चे को, जो अलग थलग करेगा, है ना।
फ्लेक्सिबल ग्रुपिंग तो सही है कि आप फ्लेक्सिबिलिटी हेट्रोजेनस ग्रुप बना रहे हैं, यानी अलग-अलग क्षमताओं वाले बच्चे हैं, एक दूसरे से बाकी लोग सीख सकते हैं। कोई बच्चा है जो बहुत जल्दी से सीख लेता है, दूसरा बच्चा है जो स्लो सीखेगा तो वो उससे पढ़ के समझ के सीख जाएगा। ठीक, डिफरेंशिएटेड इंस्ट्रक्शन होता है नीड के अनुसार बच्चे को सिखाना, या आप मेथड बच्चे की नीड के उसकी एबिलिटी के अनुसार चूज करेंगे। एबिलिटी ग्रुपिंग, एबिलिटी ग्रुपिंग क्या है? योग्यता के आधार पर आपने समूहीकरण कर दिया, इसको हम अवॉइड करते हैं और करना भी पड़े तो हम मिक्स्ड ग्रुपिंग करते हैं। तो एबिलिटी ग्रुपिंग जो है इसका मतलब है कि आपने 70% या 90% लाने वाले बच्चों को अलग बिठा दिया, 35% वालों को अलग बिठा दिया, दैट मीन्स आपने अलग थलग कर दिया, बच्चों को सेग्रीगेट कर दिया, इंक्लूड नहीं किया। तो ये गड़बड़ है मामला, इसीलिए यही सही है उत्तर, करेक्ट, क्योंकि हमसे पूछा है इंक्लूजन को कौन सी चीज सपोर्ट नहीं करेगी। रीजनेबल करिकुलर एकोमोडेशन, हाँ ये बात सही है कि जो भी चेंजेस लाने हो करिकुलम में वो लाए जा सकें। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन नंबर है 15, which of the following is not a characteristic of child with giftedness, यानी इनमें से कौन सा एक कैरेक्टरिस्टिक नहीं है गिफ्टेड बच्चे का, बताइए। गिफ्टेड बच्चा वो जो क्यूरियस है, बहुत ज्यादा जिज्ञासु है, जल्दी से सीख लेता है चीजों को, है ना, एक बार में उसको चीजें समझ में आ जाती हैं, जल्दी से समझ में आ जाती हैं, कुल मिला के बात यह है। फटाफट से बताइएगा। मेमोरी जिसकी अच्छी है, जिसकी रीजनिंग अच्छी है, जिसकी प्रॉब्लम सॉल्विंग अच्छी है, बेसिकली कॉग्निटिव स्किल्स इनकी अच्छी होती हैं। सी ऑप्शन कह रहे हैं 76% लोग। लेट्स सी, देखिए एक बार अगर हम बात करें कौन सा एक कैरेक्टरिस्टिक गिफ्टेड बच्चे का नहीं है। आज मैं कंपैरेटिवली स्लो इसलिए भी चल रही हूँ क्योंकि बड़े क्वेश्चंस हैं और फिर जब मैं स्पीड में होती हूँ तो कई लोग पढ़ भी नहीं पाते हैं। देखिएगा अगर हम बात करें कौन सा एक कैरेक्टरिस्टिक गिफ्टेड बच्चे का नहीं है, हाई लेवल ऑफ कमिटमेंट, बिल्कुल सही बात है। रेंजोली ने कहा है गिफ्टेडनेस के 3 लक्षण हैं। रेंजोली ने 3 रिंग मॉडल दिया था गिफ्टेडनेस के लिए, है ना, इनका 3 रिंग मॉडल है, याद रखिएगा, 3 रिंग मॉडल। रिंग समझते हो ना, रिंग पहनने वाली रिंग, ठीक है, या ओलंपिक्स में जो आप देखते हैं, 3 रिंग मॉडल है। क्या है इसमें? एसीसी से याद रखिएगा, high ability, high creativity, high commitment, ठीक है। मतलब गिफ्टेड बच्चा वो है जिसमें क्षमता ज्यादा है, बाकी समकक्षों के मुकाबले क्षमता ज्यादा है किसी चीज को सीखने की, करने की, समझने की, जो क्रिएटिव ज्यादा है, जो नए तरीकों से सोच लेता है चीजों को, और जिसमें कमिटमेंट बहुत ज्यादा है, जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं, मतलब बिना करे, बिना कंप्लीट किए या बिना किसी चीज पे सक्सेसफुल हुए वो आसानी से चीजों को छोड़ नहीं देता बीच में। तो हाई एबिलिटी, हाई क्रिएटिविटी और हाई कमिटमेंट, ठीक है। हाई एबिलिटी चीजों को करने की क्षमता, हाई क्रिएटिविटी कुछ नया सोचने की क्षमता ज्यादा है, और हाई कमिटमेंट यानी आसानी से गिव अप नहीं करते, ठीक है।
ये तीनों क्षमताएं पाई जाएंगी गिफ्टेड बच्चे में एज पर रेंजोली, एक व्यक्ति हैं जिन्होंने ये मॉडल दिया है, यानी श-, उच्च क्षमता, उच्च रचनात्मकता और उच्च कमिटमेंट, कमिटमेंट को जो भी कहते होंगे दृढ़ निश्चयता और समथिंग, ठीक, तो ये हम ध्यान रखेंगे। तो हम कह सकते हैं कि कमिटमेंट तो होती है, नॉट पूछा है हमसे तो। Prefers working independently on task, हाँ वो स्वतंत्र रूप से काम करते हैं क्योंकि कई बार इनकी स्पीड बाकी बच्चों से ज्यादा होती है। फिर है C option, ability to recognise multiple options while working on problems, हाँ डिफरेंट वेज में सोच पाएंगे, ये बात भी सही है। क्रिएटिविटी हाई है, देखो यहाँ पे कमिटमेंट हाई है, है ना, क्लियर है बात। अगर हम बात करें यहाँ पे एबिलिटी हाई है कि क्षमता है उनमें, eagerness to repeat the same task multiple times, ये बोर हो जाते हैं यदि सेम चीज रिपीट होने लग जाए बार बार, या फिर अगर इजी हो जाए टास्क क्लासरूम में तो ये बोर हो जाते हैं, इसलिए इनके लिए कई बार एनरिच्ड करिकुलम का प्रयोग करना पड़ता है या, अ, थोड़े से डिफिकल्टी या चैलेंजिंग टास्क भी इनको देने होते हैं, क्योंकि इनकी मेंटल क्षमता ज्यादा है, मेंटल एबिलिटी ज्यादा है, तो ये बोर जल्दी से हो सकते हैं। तो ऐसा नहीं है कि सेम टास्क को रिपीट करने में बहुत मजे आते हैं इनको, इनको चैलेंजिंग टास्क चाहिए और अलग-अलग टास्क चाहिए। आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर 16 पर। क्वेश्चन नंबर 16 है, a teacher should employ classroom management strategies which focus on, यानी एक अध्यापक को कक्षा प्रबंधन कौशल पर किस प्रकार बल देना चाहिए। क्लासरूम मैनेजमेंट स्ट्रेटजीज पर कैसे बल देना चाहिए बताइएगा एक बार। Controlling the class through rigid rules, यानी रिजिड रूल्स के थ्रू कंट्रोल करेंगे। देखो रूल्स या कुछ भी है ना पढ़ाई में, वो फ्लेक्सिबल होना चाहिए, चाहे करिकुलम है चाहे रूल्स है, रिजिड से नहीं चलेगा काम, है ना। अगर हम बात करेंगे मतलब सोच भी आज के टाइम पे तो रिजिड नहीं चाहिए ना, फ्लेक्सिबल चाहिए, ठीक है। अगर हम बात करें बी ऑप्शन की तो expecting same behaviour from all children, ये बिल्कुल ही खतरनाक बात है कि आप सम, सेम व्यवहार, समान व्यवहार सभी बच्चों से एक्सपेक्ट करें कि एक बच्चा जो कहते काम कर लेता है तो सारे ही कर लेंगे, है ना। Making students abide to all rules without questioning, ऐसा भी नहीं है कि आप हिटलर शाही चलाएंगे या आप क्या बन जाएंगे, तानाशाह बन जाएंगे। डेमोक्रेटिक एनवायरमेंट रखना है आपको क्लासरूम में, है ना। दैट मीन्स आपको क्या करना है, आज्ञा का पालन डंडे के बस पे नहीं कराना है, है ना। अब मेरा मन कर रहा है एक कंट्री का नाम लेने का, बट मैं लूंगी नहीं। <laughs> बेसिकली इंडियन, इंडिया बनना है, है ना, डेमोक्रेटिक कंट्री बनना है, आपको तानाशाही पे नहीं जाना। फिर है आगे बढ़ते हैं D option, giving ample opportunities for self reflection, यानी अपनी प्रतिक्रियाओं के लिए प्रचुर अवसर देना। ये बात बिल्कुल सही है कि एम्पल अपॉर्चुनिटीज बच्चे को सेल्फ रिफ्लेक्शन के मिलने चाहिए कि वो जो भी काम उसने किया है वो उस पर सेल्फ रिफ्लेक्ट कर सके कि सही किया है, कितना सही किया है, आगे कैसे ठीक कर सकता है, ये सारी चीजों का मौका उसको मिलना चाहिए। फिर बढ़ेंगे आगे क्वेश्चन नंबर 17 पर, which is the most effective strategy to encourage conceptual development in children, यानी कि कौन सा एक तरीका सबसे प्रभावशाली है अगर हम बात करते हैं कॉन्सेप्चुअल डेवलपमेंट को एनकरेज करने की। कॉन्सेप्चुअल डेवलपमेंट क्या है? कॉन्सेप्ट्स का विकास, संप्रत्यों का विकास, धारणाओं का विकास, अवधारणाओं का विकास, यानी कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो पाए बच्चे के दिमाग में। मेंटल डेवलपमेंट से जुड़ा हुआ है ना, कॉग्निटिव डेवलपमेंट से कॉन्सेप्चुअल डेवलपमेंट आपका। तो अगर हम बात करें भाग्यश्री, ये बताइए कि एनकरेज कॉन्सेप्चुअल डेवलपमेंट के लिए क्या करें, यानी संप्रत्यात्मक समझ को बढ़ावा देने के लिए क्या करें।
पहला ऑप्शन है कीप पनिशिंग, भाई आप कौन होते हैं दंड देने वाले, आरटीई भी नहीं आजकल अलाउ कर रहा दंड के लिए। फिर है B option getting children to forget old concepts and learn new ones, रट्टे के थ्रू पुराना भुलवा दो, नया फीड कर दो, रोबोट थोड़ी यार, बच्चा है, पुराने से नए को कनेक्ट करते हैं, प्रीवियस नॉलेज से न्यू नॉलेज को। Give a variety of examples, हाँ जहाँ बात वैरायटी की आ जाए समझ जाओ बहुत ही अच्छी सी बात हो रही है। वैरायटी ऑफ एग्जाम्पल्स देने, अलग अलग उनको उदाहरण देने और नॉन एग्जाम्पल्स भी। नॉन एग्जाम्पल्स क्या है, जो किसी एक पर्टिकुलर कॉन्सेप्ट को और क्लैरिटी से समझा सकें। कि अगर मैं ये बता रही हूँ कि ये पेन का एग्जाम्पल है, कि ये सारे जो हैं ये पेन का एग्जाम्पल है, ये एक बॉल पेन होता है, ये जेल पेन होता है, ये मार्कर पेन है, ये है वो है, तो एक एग्जाम्पल मैंने क्या दिया, एक एग्जाम्पल मैंने दे दिया, कोई और कुछ और उठा लिया, अभी मेरे पास यहाँ पे कुछ रखा नहीं है, बट मैंने माउस का दे दिया कि ये पेन नहीं है, है ना, this is not example of pen, तो ये नॉन एग्जाम्पल हो गया, बट इससे क्या हुआ, मेरे पेन का जो कॉन्सेप्ट है वो क्लियर हो गया। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। Rewarding students each time they make a conceptual change. देखो हर बार अगर आप रिवॉर्ड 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 ही देते रहोगे तो बच्चा क्या हो जाएगा, सिर्फ रिवॉर्ड के लिए काम करेगा, सीखने के लिए काम नहीं करेगा, है ना। अगर हम सिर्फ रिवॉर्ड पे चलेंगे तो जब जिस दिन हमें रिवॉर्ड नहीं मिलेगा, या एक टाइम ऐसा आएगा जब रिवॉर्ड भी हमें मोटिवेट नहीं करेगा, है ना। तो C option is the right answer कि वैरायटी ऑफ एग्जाम्पल्स दीजिए, अलग अलग उदाहरण दीजिए और गैर उदाहरण दीजिए, जिससे बच्चे की कॉन्सेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग, कॉन्सेप्ट उसका क्लियर हो सके। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर 18 देखिए, इफेक्टिव टीचिंग इंक्लूड्स, यानी प्रभावशाली शिक्षण में क्या इंक्लूडेड होगा, पढ़िए एक बार, जवाब दीजिए, फटाफट बताइए। देखिएगा, effective teaching includes taking care of emotional needs of students, यानी एक प्रभावशाली शिक्षण या अच्छा शिक्षण जो है उसमें क्या इंक्लूड होगा, इमोशनल नीड्स का ध्यान रखा जाए बच्चे का। हाँ, क्योंकि बच्चे में इमोशंस भी तो है ना, हम सिर्फ रोबोट्स थोड़ी हैं कि जिसमें सिर्फ दिमाग है, हमारे अंदर फिजिकल डेवलपमेंट, कॉग्निटिव, सोशल और इमोशनल, तो चारों चीजें हैं, सब एक दूसरे को प्रभावित करते हैं, है ना। मन अच्छा नहीं होगा तो दिमाग भी अच्छा काम नहीं करेगा, है ना, शरीर अच्छा नहीं होगा तो सोशली भी अच्छा फील नहीं करेंगे, ठीक। तो इमोशनल नीड्स का भी ध्यान रखना है हमें बच्चे की। Adapting curriculum and assessments to the students, बिल्कुल सही बात है, जो करिकुलम है वो हमारा थोड़ा सा फ्लेक्सिबल होना चाहिए, आवश्यकता अनुकूल होना चाहिए, नीड के अनुसार हम चेंजेस ला पाए करिकुलम में या आकलन के तरीके में। Flexible grouping for peer interaction, बिल्कुल सही बात है, ग्रुपिंग कैसी होनी चाहिए, फ्लेक्सिबल, चेंजेस लाए जा सकें ग्रुप्स में, जब नीड हो, जैसा इंटरेस्ट हो उसके हिसाब से टास्क बेस्ड हम कर सकें। एम्प्लॉइंग रिजिड, रिजिड तो जहाँ वर्ड आ गया मामला खराब है। Employing rigid classroom management strategies, ऐसा नहीं है, ठीक। 1, 2 और 3, यानी कि B option is the right answer. D खराब है ना, गलत है, तो तीनों सही है बाकी के ऊपर के, तो आप लोग आंसर दे भी रहे हैं। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 19 पे।
पढ़िएगा एक बार, अच्छा क्वेश्चन है ये भी, है ना। कई क्वेश्चन हैं जो सोचने में मजबूर करेंगे ही। Rekha provided a map of India with landforms and rivers to her students and encouraged them to make initiative guesses. Intuitive guess होगा ये कि जो सहजता से आपके मन में सबसे पहले गैस आता है ना, इंट्यूटिव गैस बोलते हैं उसको। About the location of major cities in it, her approach to teaching learning is, यानी कि रेखा जो है एक शिक्षिका है, उन्होंने मैप ऑफ इंडिया, इंडिया का एक मैप दिया बच्चों को जिसमें लैंडफॉर्म्स हैं और रिवर्स हैं, और बच्चों को कहा, एनकरेज किया, प्रोत्साहित किया कि जो भी इंट्यूटिव गैस लगाओ कि दिल्ली कहाँ हो सकता है या ये वाली रिवर कहाँ हो सकती है, तो वो सहजता से गैस करेंगे। जो भी उनके, उनके जिस भी आधार पर उनके पास नॉलेज है, जो भी है, उसका इस्तेमाल करके वो गैस करेंगे। क्या हुआ, मतलब बच्चा एक्टिव है। दैट मीन्स ये कौन सा तरीका है, रोट तो नहीं है, रट्टा कहाँ है यहाँ पे, तो रटने का कुछ बताया ही नहीं है। डायरेक्ट इंस्ट्रक्शन ऐसा भी नहीं है कि बस बता दिया हो कि ये रिवर है, यहाँ यहाँ होती है। एक्सपोजिटरी टीचिंग भी होता है, भर दिया आपने दिमाग में। ये है डिस्कवरी लर्निंग, बच्चों को आप मौका दे रहे हैं खोज का, अन्वेषण का, उनको खुद से डिस्कवर करने का, सर्च करने का। तो B option is the right answer. आगे बढ़ेंगे, गलती करेंगे सीख जाएँगे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी देखिएगा एक बार, देखिएगा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, अच्छा क्वेश्चन है। Presentation of a concept and its sub concepts in a hierarchical and interconnected manner is called. किसी संप्रत्यय तथा उसके उपसंप्रत्यों की अभिक्रम तथा अंतर संबंधित रूप से क्या प्रस्तुति कहलाती है। मतलब क्या हुआ इस चीज का कि आपने कोई कॉन्सेप्ट बताया, मान लीजिए पियाजे का कॉन्सेप्ट बताया, ठीक है, और उसके सब कॉन्सेप्ट बताए कि उसके अंदर क्या होती है, चार एलिमेंट्स हैं ऐसे जो सब एलिमेंट्स हैं, है ना, एम ई एस ई जैसे मैं बताती हूँ कई बार, तो पियाजे से जोड़ के क्या बता दिया, ये चार और कॉन्सेप्ट बता दिए, फिर स्टेजेस बता दी, फिर स्कीमा बता दिया क्या है, फिर इक्विलिब्रेशन क्या है, इसके अंदर क्या है, मतलब क्या हुआ, फ्लो चार्ट या जिस भी तरह से बेसिकली याद रखा जा सके वो तरीके, वो फंडे बता दिए हायरार्किकल मैनर में कि यहाँ से ये निकला, यहाँ से ये निकला, ब्रांचेस में समझा दिया। ठीक, निमोनिक कहेंगे, निमोनिक होता है छोटा रूप। जैसे मैंने आपको पियाजे की चार स्टेजेस का एक निमोनिक बताया हुआ है, S P C F, this is the mnemonic. ठीक, तो निमोनिक तो छोटा रूप होता है। यहाँ बात हो रही है कि हायरार्किकल कॉन्सेप्ट्स को, सब कॉन्सेप्ट्स को एक ग्राफिक में दर्शाना है। ह्यूरिस्टिक्स एक सर्टेन फंडे हो, फंडे होते हैं जिनको हम यूज करते हैं। ग्राफिक ऑर्गेनाइजर, इसका जो सही उत्तर है वो है ग्राफिक ऑर्गेनाइजर। एल्गोरिथम्स भी आपके सेट पैटर्न होते हैं जिनका आप यूज करके किसी भी प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं। यहाँ पे बात है graphic organiser is the right answer, जो सिर्फ उन्नीस परसेंट लोग दे रहे हैं। देखो समझो क्वेश्चन ने क्या पूछा है, फिर से समझते हैं। क्वेश्चन ने पूछा है presentation of, presentation of a concept and its sub concepts, यानी किसी कॉन्सेप्ट को प्रेजेंट करना और उससे जुड़े हुए सब कॉन्सेप्ट्स को प्रेजेंट करना एक हायरार्किकल एंड इंटरकनेक्टेड मैनर में, कि एक चीज से दूसरी चीज जुड़ी हुई है, तीसरी चीज से चौथी चीज जुड़ी हुई है, तो एक हायरार्किकल मैनर है। सबसे टॉप जो मेन टॉपिक है उससे जुड़ी हुई चीजें हैं, कोई चार्ट, फ्लो चार्ट, इंडेक्स, किसी का भी यूज करके इस चीज को, एक टॉपिक को एक्सप्लेन किया जा रहा है, किसके थ्रू? ग्राफिक के थ्रू। तो इसलिए ग्राफिक ऑर्गेनाइजर कहते हैं, जिसको हम दूसरी भाषा में मेंटल मैप्स या concept maps, mind maps, flow charts, ये सब कह देते हैं। तो ये चीज हमने पढ़ी है, बस थोड़ा सा लैंग्वेज चेंज की और आप घबरा गए, है ना। तो मतलब ग्राफिक ऑर्गेनाइजर्स क्या है कि ग्राफिक्स के थ्रू जिसको ऑर्गेनाइज करें। ग्राफिक ऑर्गेनाइजर्स, ग्राफिक क्या है? जो विजुअल हो कुछ भी, है ना। ग्राफिक ऑर्गेनाइजर्स यानी विजुअली हम किसी भी चीज को अगर ऑर्गेनाइज कर रहे हैं तो ग्राफिक ऑर्गेनाइजर उसको कह सकते हैं। जैसे मान लीजिए यहाँ पे हमने प्याजे लिख दिया या हमने कुछ और भी लिख दिया यहाँ पे, ठीक है। अब इससे जुड़ी हुई सारी चीजों को हमने ग्राफिकली ऑर्गेनाइज कर दिया। इसको नॉलेज मैप्स भी कह सकते हैं, कॉन्सेप्ट मैप भी कह सकते हैं, कॉग्निटिव ऑर्गेनाइजर भी कह सकते हैं, एडवांस ऑर्गेनाइजर्स भी कह सकते हैं, कॉन्सेप्ट डायग्राम्स भी कह सकते हैं। बेसिकली कॉन्सेप्ट को समझने के लिए आपने रिप्रेजेंटेशन, ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन का इस्तेमाल किया है, विजुअल रिप्रेजेंटेशन का इस्तेमाल किया है। अब आप इसको नॉलेज मैप बोलिए, कॉन्सेप्ट मैप बोलिए, माइंड मैप बोलिए, कॉग्निटिव ऑर्गेनाइजर बोलिए, एडवांस ऑर्गेनाइजर बोलिए, कॉन्सेप्ट डायग्राम्स बोलिए या फिर ग्राफिक ऑर्गेनाइजर बोलिए, ठीक है जी। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है समझते हैं एक बार। क्वेश्चन नंबर है ट्वेंटी फर्स्ट, देखिएगा एक बार। Several educational reports are revealing that students are underperforming than the expected learning levels. The first unit of analysis to understand this gap should be. यानी कई सारी जो रिसर्चेस हैं, जो एजुकेशनल रिपोर्ट्स हैं, हर साल आती है ना अलग-अलग तरह की रिपोर्ट्स, ठीक। एक, अ, कौन सी रिपोर्ट है वो जो, अ, काफी फेमस भी है, ए से होती है आई थिंक, बेसिकली हमारी स्थिति उसमें खराब ही रहती है, याद आ रही हो तो बताना एक बार। अगर हम बात करें तो कई सारी एजुकेशनल रिपोर्ट्स में ये रिवील हुआ है कि बच्चे अंडर परफॉर्म कर रहे हैं एक्सपेक्टेड लेवल से, यानी थर्ड क्लास में जितना बच्चों को आना चाहिए उसको आता नहीं है, सिक्स्थ क्लास में पहुंच गए, टेंथ क्लास में पहुंच गए, आता नहीं है फिफ्थ सिक्स्थ क्लास का भी, तो गड़बड़ है ना। इस चीज के लिए, इसको एनालाइज करने के लिए, इस प्रॉब्लम को सबसे पहले किस गैप को समझने की जरूरत है या किस गैप पे एनालिसिस होना चाहिए, बताओ एक बार फटाफट से बताओ। एनेक्डोटल नहीं है यार, कल बताऊंगी। एक भी व्यक्ति सही उत्तर नहीं दे रहा। ए सर की report, right right right, A sir, right Ruchi, बिल्कुल सही बात है, है ना, हमारी स्थिति खराब रहती है ए सर की रिपोर्ट में। अगर हम बात करें तो सबसे पहले सिस्टम को एनालाइज करना चाहिए कि कहीं हमारे सिस्टम में तो गड़बड़ नहीं है जहां सिर्फ पास और फेल पे हम फोकस कर रहे हैं, लर्निंग पे फोकस हो ही नहीं पा रहा। तो सबसे पहले सिस्टम को एनालाइज करेंगे, बाद में बच्चा कम्युनिटी पीयर आएगा कि सिस्टम में गड़बड़ तो नहीं है, सिस्टम के को पहले एनालाइज किया जाएगा यदि ऐसा हो रहा है तो, क्योंकि प्रॉब्लम कहाँ है, सिस्टम में है, बच्चे में नहीं है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेकंड देखिए, children's intrinsic motivation to learn is increased when, यानी बच्चे की आंतरिक अभिप्रेरणा सीखने को लेकर के कब बढ़ेगी। इंट्रिंसिक मतलब सीखने का रीजन अंदर है, आप सीखना चाहते हैं इसलिए कोई काम कर रहे हैं, पढ़ने में मजा आ रहा है इसलिए पढ़ रहे हैं, ना कि नंबर मिलेंगे इसलिए पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो चिल्ड्रंस इंट्रिंसिक या आंतरिक अभिप्रेरणा या इंटरनल मोटिवेशन को और बेहतर कैसे किया जा सकता है, बढ़ाया कैसे जा सकता है।
तो 53% लोग सी ऑप्शन कह रहे हैं। Learning is centred around rewards. देखो रिवॉर्ड एक्सटर्नल चीजें, अगर इंटरनल मोटिवेशन बढ़वानी है तो रीजन भी इंटरनल होगा, बाहर नहीं होगा। रीजन के पनिशमेंट और रिवॉर्ड तो बाहरी रीजन है, एक्सटर्नल मोटिवेशन से जुड़े हुए हैं। Learning strategies focus on mere memorisation, again रटने से किसी को भी इंट्रिंसिक मोटिवेशन नहीं आती। Their learning environment fosters their sense of belonging and agency, ये बात सही है, बच्चा क्या है, एक्टिव है, यहाँ पे कोई भी रीजन बाहर नहीं है कि बाहर ऐसा होगा कुछ मिलेगा इसलिए कुछ कर रहे हैं। The teachers encourage obedience and adopt standardised methods of assessment, ये बात भी गड़बड़ है कि टीचर जो है सिर्फ आज्ञा पालन को कहें और चुपचाप से कहें कि मान लो जो बताया जा रहा है उसी को। इंटरनल मोटिवेशन कब बढ़ेगी? जब बच्चे का एनवायरनमेंट ऐसा हो जहाँ उसका जो बिलोंगिंग है उसको वहाँ पे बिलोंग्ड फील हो, उसको वहाँ एक्सेप्टेड फील हो, उसे वहाँ मजा आए कुछ करने में, ठीक, तो वो अंदर से ही अभिप्रेरित होगा कुछ ना कुछ करने के लिए। भाई किसी ना किसी चीज में तो मजा सबको आता है ना। तो C option is the right answer. Question number 23 देखिएगा एक बार, सेकंड लास्ट क्वेश्चन आज के लिए। Which emotion would facilitate the process of meaningful learning, यानी अर्थपूर्ण अधिगम को कौन सा एक इमोशन, कौन सा एक संवेग बढ़ावा देगा? अर्थपूर्ण अधिगम जिसको जीवन से जोड़ा जा सके, जिसको आसानी से समझा जा सके बिना रटे। लाइक शेयर नहीं कर रहे हो आज आप लोग, अगर याद ना रहे ना मुझे तो भूल ही जाते हो, हैं। देखो एक बार फटाफट से चलते हैं आगे। 91% लोग कह रहे हैं डी ऑप्शन, बिल्कुल आसान है ये तो, इजी हो गया ना अभी। अगर नेगेटिव इमोशन को हटा देंगे, शेम से किसकी मीनिंगफुल लर्निंग हुई है, रटेगा बेचारा, डर से कोई मीनिंगफुल लर्निंग नहीं कर सकता, होपलेसनेस से नहीं होगा, क्यूरियोसिटी जिज्ञासा यदि है तो आप उसके 70 रीजन ढूंढ लेंगे कि ये चीज ऐसे है तो क्यों है, और क्यों है तो क्यों है, ठीक है, क्यों है तो क्यों है, कोई सेंस है इस बात की। देखो क्वेश्चन नंबर 24, देखो स्टेटमेंट और रीजन वाला क्वेश्चन है, पढ़िएगा ध्यान से। स्टेटमेंट है आपके सामने और इसका दिया हुआ है रीजन, पढ़िए एक बार, पढ़िए, पढ़ के समझिए और फिर समझाइए। हाँ बड़ा क्वेश्चन है, ये कह रहे हैं 43% लोग, देखिए फटाफट से। अगर स्टेटमेंट की बात करें तो teachers must encourage children to share the naive और इंट्यूटिव थियरीज, जो बच्चों के मन में थियरीज आ रही हैं या नाइव कॉन्सेप्ट्स हैं उनको वो शेयर करें, बिल्कुल सही बात है। All children start off with pre conceptions of reality and these conceptions influence their understanding in schools, यानी हर बच्चे में अपने कुछ एक कॉन्सेप्शंस होते हैं, उसके अपने कुछ संप्रत्यय बनते हैं जो वो दुनिया में आकर के बनाता है देख करके चीजों को। बात तो ठीक है, इसलिए हमें इसको क्या करना चाहिए, एनकरेज करना चाहिए, डिस्करेज नहीं करना चाहिए, ठीक है। यानी कुछ ना कुछ रीजन तो वो लगाएगा ही, दोनों ही बातें सही है, इसमें दोनों में से कोई भी गलत नहीं है। A option is the right answer, जो कि 76% लोग आप लोग दे भी रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 25 देखिए, आज के लिए आखिरी सवाल, what task should be focused upon in a socio constructivist classroom, यानी किन टास्क को किन टास्क पर फोकस किया जाना चाहिए सामाजिक रचनावादी क्लासरूम में? सामाजिक रचनावादी यानी बच्चे जहां एक्टिविटी कर रहे हो, ग्रुप्स में सीख रहे हो, एक दूसरे के साथ सीख रहे हो, गाइडेंस मिल रही हो, कोऑपरेट कर रहे हो, कोलैबोरेट कर रहे हो, है ना। तो पहला ऑप्शन है task that are challenging and allow critical thinking, यानी ऐसे टास्क जो चैलेंजिंग हो और जिनमें आलोचनात्मक चिंतन लगे, जिनमें बच्चे का रीजनिंग स्किल्स से लेकर के सारी स्किल्स लगे, जो भी मेंटल स्किल्स हैं या कॉग्निटिव स्किल्स हैं। Task that are repetitive and mechanical, इसमें तो रट्टेबाजी होगी, कंस्ट्रक्शन नहीं होगी, रोट मेमोराइजेशन हो जाएगी। Recall based learning again rote memory है, पैसिव लर्निंग है। Task that do not permit questioning by the children, अगर बच्चा क्वेश्चन ही नहीं पूछेगा तो रियल लर्निंग कहां से होगी, है ना। तो task that are challenging and allow critical thinking, जो टास्क चैलेंजिंग होंगे उनके लिए उसको क्यूरियस भी रहना पड़ेगा, उनके लिए उसको सत्तर जगह से क्वेश्चंस के आंसर भी ढूंढने पड़ेंगे, क्रिटिकल थिंकिंग करेगा तो हजार बार सोचना पड़ेगा फैक्ट क्या है, ओपिनियन क्या है, क्या सही है क्या गलत है, अलग-अलग पर्सपेक्टिव से देखेगा चीजों को, क्रिटिकली देखेगा, बेसिकली जस्ट मान नहीं लेगा सही और गलत को। तो A option is the right answer. Out of twenty five questions कितने आपने ठीक किए आज?